हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग और आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, अभी हो रहे हैं सुबह के, अभी बज रहे हैं आठ और यहाँ पर जो है मैं अपने लिए जो है थोड़ी सी यहाँ पर मैं रोटियाँ बना रही हूँ, क्योंकि सुबह जो है बच्चे जब स्कूल जा रहे थे ना, तब मैं नाश्ता जब बनाई तो मुझे उस टाइम में लेट होता है ना, क्योंकि बच्चों का स्कूल सुबह जल्दी रहता है तो जितना मुझे ज़रूरी होता है ना बच्चों के टिफ़िन में उतना मैं बना देती हूँ। और अपने लिए जो है जब मैं अपना काम जब मेरा ख़त्म हो जाता है तब मैं अपना आराम से फिर मैं बनाकर और खाती हूँ। तो यहाँ पर देखिए अभी जो है तीन रोटी जितना आटा मेरा बचा हुआ था और मैंने उसको रख दिया था ढककर। तो अभी जो है मैं उन्हीं की अभी मैं यहाँ पर जो है रोटियाँ बना लेती हूँ, क्योंकि आठ बज गया था और मैं नहा धोकर आ गई हूँ। देखिए मेरे बाल भी अभी तक सूखे नहीं हैं और गीले बाल ही हैं और मैं यहाँ पर देखिए अभी फटाफट से रोटी बना रही हूँ। ऐसे तो मैंने सोचा था ना कि तीन कोनों वाला जो परांठे होते हैं ना मैं वो बनाऊँगी, लेकिन फिर इतना काम करने के बाद ना मुझे बिल्कुल भी बनाने का मन नहीं कर रहा था, क्योंकि सुबह इतने सारे काम होते हैं ना कि ना मतलब नहाने के बाद ना हमें लगता है कि हम थोड़ा सा रेस्ट करें, लेकिन देखिए भूख भी लगी हुई थी तो फिर मैंने ऐसे ही सिंपल रोटी बनाई और फिर उसमें मैंने थोड़ा सा रिफ़ाइन वगैरह मैंने लगा दिया है, क्योंकि सूखी रोटी अच्छी नहीं लगती है खाने में। तो यहाँ पर देखिए और इधर मैंने बनाई है खुद के लिए चाय और यहाँ पर गिलास में मैंने अपने लिए थोड़ा सा गर्म पानी रखा है, क्योंकि खाली पेट में मैं कभी भी चाय नहीं पीती हूँ और मुझे चाय की थोड़ी सी आदत है। सुबह मैं अगर नहीं पीती हूँ ना चाय तो फिर मेरा सर बहुत दर्द करने लगता है। तो सुबह जो है एक टाइम मैं चाय ज़रूर पीती हूँ और खाली पेट नहीं पीती हूँ। सबसे पहले जो है मैं हल्का गुनगुना पानी जो है वो पीती हूँ, उसके बाद पाँच मिनट बाद में कुछ चाय वगैरह नाश्ता वगैरह करती हूँ। तो यहाँ पर देखिए नाश्ता वगैरह मेरा हो गया था और अभी ना दो तीन दिनों से अब बिल्कुल बारिश वाला मौसम है, हर पाँच दस मिनट में थोड़ी बहुत बारिश आ जा रही है और कपड़े है ना सूख ही नहीं रहे हैं। तो कपड़े ये जो है ना ये कल के ही हैं, हालाँकि ये इनको मैं ना सीढ़ियों में मैंने सूखने के लिए दिया था और इस ये सूख गए हैं, लेकिन देखिए थोड़ी सी अगर इसमें हवा नहीं लगेगी ना तो फिर ये कपड़े अजीब सा स्मेल करने लगते हैं। तो अभी यहाँ पर धूप तो नहीं थी लेकिन मौसम साफ़ था तो हवा चल रही थी, तो मैंने सोचा कि कपड़ों को मैं बाहर यहाँ पर तार में दे देती हूँ। और ये कल कल वाले कपड़े थे और आज वाले जो कपड़े हैं ना उसे मैंने छत पर दिया है सूखने के लिए, क्योंकि देखिए वो आज मैंने धोए हैं तो वो गीले हैं, अगर वो थोड़ा सा भीग भी जाएगा ना तो चलेगा, लेकिन ये जो कपड़े हैं ना इसे मुझे कल के हैं तो ये सूखे हुए हैं और अगर इन्हें मैं ऊपर डालती हूँ ना तो देखिए ऊपर जाने के लिए सीढ़ियाँ चढ़नी पड़ेगी और अगर सीढ़ियाँ चलते चलते मैं ऊपर गई और अगर ज़ोर से मतलब ऐसा हो रहा है ना कि अचानक से बारिश आ जा रही है कभी भी और वो भी ज़ोरों से आ जाती है, तो जब तक मैं छत पे चढ़ूँगी ना गेट खोलूँगी, क्योंकि गेट जो छत का गेट है ना वो बंद ही रहता है, क्योंकि हवा चलती है ना तो बहुत ज़ोर से टकराने की आवाज़ आती है। तो इस तरह से ना जो ऊपर वाली सीढ़ी के जो दीवार है ना, उसको भी नुकसान पहुँचेगा और गेट को भी। तो गेट को जो है मैं वो लगा के रखती हूँ तो फिर मैं छत पे जाऊँगी, गेट खोलूँगी, कपड़े उठाऊँगी तो तब तक तो मेरे सारे कपड़े गीले हो जाएँगे और नीचे रहूँगी ना तो नीचे तो मैं रहती हूँ, काम ही करती हूँ इधर उधर से तो फिर मैं तुरंत उठा लूँगी इनको तो ये जब भीगेगा नहीं। और ना कपड़े डालने के दस मिनट बाद ही मुझे फिर कपड़े उठाने पड़े थे क्योंकि फिर से थोड़ी सी रिमझिम बारिश और स्टार्ट हो गई थी। तो यहाँ पर देखिए मैंने ना यहाँ पर चावल चढ़ाया है और आज जो है लाइन नहीं था तो मैंने गैस पर ही यहाँ पर चावल चढ़ा दिया था। तो यहाँ पर देखिए चावल मैंने चढ़ा दिया था और यहाँ पर मैं एक साइड पर ना मैंने दूध गर्म करने के लिए दिया था तो वो दूध भी बहुत अच्छे से जो है वो गर्म हो गया था। तो और आज कल वाला भी दूध मेरा रखा हुआ था और आज का भी है, सब मिला के ना डेढ़ के जी के ऊपर दूध हो गया था। तो सभी को जो है मैं रख दूँगी, हो सके तो रात को मैं इन सब की खीर बना दूँगी। और उसके बाद देखिए एक साइड पर मैंने चावल चढ़ाए थे और दूसरे साइड पर मैंने दाल चढ़ाया है और यहाँ पर दाल में मैं और हल्दी नमक डाल दूँगी और फिर ये दाल बनेगी। और इधर देखिए मेरे मसालदानी में ना नमक ख़त्म हो गया था तो मैं फिर इसमें नमक अभी भर दे रही हूँ। और डेली यूज़ के जो मसाले होते हैं ना, मैं इसी मसाल, मसालदानी में रखती हूँ और जो ज़्यादा होते हैं ना, मैं उसको अलग कंटेनर में भर के और फिर साइड में रखती हूँ जितना ज़रूरत मुझे पड़ता है और उस हिसाब से जो है मैं रखती हूँ। और यहाँ पर देखिए कि मतलब किस तरह का मौसम अभी करके रखा है हल्की हल्की एक आध बूंद करके भी पानी आना स्टार्ट हो गया था और मुझे लग रहा था कि मुझे अब कपड़े उठाने पड़ेंगे, सूखेंगे नहीं। और पूरा ना ऐसे लग रहा था कि जैसे रात होने वाली है अभी, इस तरह का मौसम किया हुआ था। और ना मैं आपको दोनों साइड से दिखाती हूँ, अपने आँगन के तरफ़ से मैंने मौसम दिखाया है और इधर से देखिए पूरा ना बिल्कुल शाम के जैसा टाइम हो रहा था, जिस तरह मतलब होता है ना साँझ के टाइम में जब रात होने वाली होती है, उस उस टाइम में जो जिस तरह का मौसम होता है ना बिल्कुल वैसे ही मौसम अभी हो रहा था। और उसके बाद मैं जो है अभी कपड़े मैंने नहीं उठाए हैं, मैंने सोचा कि जब ज़ोर से बारिश स्टार्ट हो जाएगा ना तो फिर मैं दौड़ के जाके उठा लूँगी। और यहाँ पर जो है चावल का पानी जो है वो गर्म हो गया था तो फिर मैंने इसमें चावल धो के डाल दिया है। और थोड़े से चावल मैं बना रही हूँ क्योंकि आज मेरे हस्बैंड घर पर नहीं है तो मैं मेरे लिए और दोनों बच्चों के लिए ही बना रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए जो है चावल को मैंने चला के और उसको ढक कर रख दिया है। और जो है मैंने आलू पहले ही बॉईल कर लिया था तो आज जो है मुझे सब्ज़ी बनानी है आलू और परवल परवल की। तो यहाँ पर देखिए मेरा जो चावल है वो बन गया था तो फिर मैं चावल का जो है मार निकाल लेती हूँ पहले और उसके बाद दूसरे काम करूँगी। तब तक जो है मेरे बच्चे आ चुके थे तो उन लोगों को जो है मैंने अभी देखिए यहाँ पर जो है बच्चे को भूख भूख लगी थी तो वो लोग बोल रहे थे कि वो कुछ खाना है तो थोड़ा बहुत जो भी घर में रखा हुआ था ना हल्का फुल्का ना, अभी नाश्ता जो है तो देखिए बच्चों को तो मैंने टिफ़िन दिया ही था, लेकिन बच्चों का मन है ना तो उन्हें हमेशा चटपटा कुछ ना कुछ खाते रहने का मन करते रहता है। तो अभी यहाँ पर देखिए थोड़ी सी भुजिया थी सुबह की और सॉस मैंने दे दिया है बच्चों को और बच्चे अभी वही वहाँ बाहर में बैठ के खा रहे हैं और यहाँ पर मैं जो है अपना काम कर रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए आलू जो था ना वो अभी जो है वो आलू को मैं चेक कर रही थी कि हुआ है कि नहीं हुआ है। तो आलू जो है बिल्कुल अच्छे से बॉयल हो गया था। तो यहाँ पर देखिए मैं आलू को अभी ले लेती हूँ। और यहाँ आलू ना बिल्कुल अच्छे से अभी हो गया था और मैंने उसको ना चम्मच से काट के देखा तो वो कट रहे थे। तो उसके बाद देखिए यहाँ पर मैं आ गई हूँ अभी सब्ज़ी बनाने के लिए, क्योंकि अभी ना बहुत टाइम हो गया था, दोपहर के बारह बज गए थे। और आज ना मेरा काम सिर्फ़ कपड़े को बाहर निकालते और अंदर घुसाते हुए ही मेरा पूरा टाइम ख़त्म हो गया। और बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही थी। बार बार कप, कपड़े सूख नहीं रहे हैं बार बार बारिश आ जा रही है, कपड़े जब मैं निकाल रही हूँ तो बारिश आ जा रही है, जब मैं कपड़ों को अंदर कर रही हूँ तो फिर बारिश छूट जा रही है। तो यहाँ पर देखिए मैं सब्ज़ी बना रही हूँ तो यहाँ पर सबसे पहले जो है मैं परवल को भी यहाँ पर मैं फ्राई कर रही हूँ। और परवल को मुझे बहुत अच्छे से फ्राई करना है, ये देखिए। और इसमें मैंने अभी कुछ भी नहीं डाला है, अभी इसमें मैं नमक ऐड करूँगी। तो यहाँ पर देखिए मैं इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग जो है थोड़ी सी नमक मैं इसमें डाल दे रही हूँ। और इसको मुझे बहुत अच्छे से फ्राई करना है, एकदम बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होने तक। तो यहाँ पर देखिए परवल जो है बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो गया था तो फिर मैं परवल को भी निकाल लेती हूँ। और इसी तेल में जो है मैं आलू भी फ्राई कर लूँगी और मेरी सब्ज़ी जो है वो बनकर तैयार हो जाएगी। और ये ना आलू परवल की सब्ज़ी बहुत जल्दी बन जाती है और मुझे बहुत अच्छी लगती है ये खाने में। और यहाँ पर देखिए उसी तेल में मैंने प्याज डाल दिया है, काट के मैंने रखा था। और ये प्याज जो है जब फ्राई हो जाएगा तो फिर मैं इसमें आलू भी डाल दूँगी। तो देखिए यहाँ पे प्याज फ्राई हो गया था, फिर मैंने जो है जो मेरा बॉयल आलू था ना, उसको मैंने छील के और काट के रख लिया था। तो फिर जो है मैंने वो प्याज में जो है आलू डाल दिया है और यहाँ पर देखिए उसके बाद मैंने एक टमाटर मीडियम साइज़ का मैंने डाल दिया है और फिर इसको फ्राई किया है। फिर मैंने इसमें ना जो मेरे डेली रूटीन के मसाले होते हैं ना, उसको मैंने पीस के डाला और जो मेरा परवल था ना फ्राई किया हुआ उसे भी मैंने डाल दिया है। और अभी यहाँ पर देखिए मैं इसमें नमक डाल रही हूँ और यहाँ पर देखिए हल्दी नमक डाला, उसके बाद मैंने इसमें हल्दी पाउडर थोड़ा सा डाल दिया है और फिर थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल दिया ताकि कलर अच्छा आ जाए। और ये सब्ज़ी बहुत जल्दी बनकर तैयार हो गई थी क्योंकि परवल को मैंने ना पहले ही फ्राई कर लिया था और आलू जो भी वो बॉयल थे तो फिर तुरंत बन गई ये सब्ज़ी। तो थोड़ा सा पानी डाल के मैं इसको अच्छे से फ्राई करूँगी तो उसके बाद सब्ज़ी जो है वो बिल्कुल अच्छे से बनकर और तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पर देखिए मेरी सब्ज़ी जो है वो बनकर तैयार हो गई है और मेरा पूरा खाना बन गया है। उसके बाद देखिए मैंने दोनों बच्चों को नहला दिया था और बच्चों को मैंने कपड़े भी बना दिए थे और यहाँ पर जो है मैं अपनी बेटी के थोड़े से यहाँ पर बाल जो है कंघी कर दे रही हूँ क्योंकि और मैं इसको ना कंघी कर देती हूँ क्योंकि इनके बा, इसका बाल ना बहुत ज़्यादा घना है तो ये आगे साइड तो कर लेती है लेकिन पीछे नहीं कर पाती है तो पीछे मैं इनको कर कर देती हूँ। तो यहाँ पर देखिए अभी जो है मैं बाबू को अच्छे से बाल में कंघी कर दूँगी और ये लोग नहा चुके हैं। और यहाँ पर देखिए मेरा बेटा जो है वो यहाँ पर ना खेल रहा है। तो अभी जो है वो बारिश जो छुट, अभी ना होकर बस बारिश बंद हो गई है तो बच्चे यहाँ पर खेल रहे थे। और बस यहीं तक थी मेरी वीडियो। वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.